पर हम ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं वो एक बहुत गंभीर विषय है। जैसा आप सबको पता है कि हरियाणा में बेरोजगारी दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है और बेरोजगारी में हरियाणा लगातार कई सालों से नंबर वन बना हुआ है पूरे देश के अंदर। हालत अब इस कदर खतरनाक हो गई है बेरोजगारी की कि सिरसा में मैंने दो तीन दिन पहले खबर सुनी कि तीन युवा नशे की चपेट में आकर तीन युवाओं की जान चली गई और हर दूसरे दिन इस तरह की खबरें अब पूरे प्रदेश के अंदर सुनाई देने लगी हैं। ये कितना गंभीर हो सकता है इसका अंदाज़ा आप इसी बात से लगाइए कि 25 लाख युवा पूरे हरियाणा प्रदेश के अंदर बेरोजगार हैं और जो सरकार पिचहत्तर प्रतिशत आरक्षण का जुमला कि हरियाणा के युवाओं को हरियाणा में मिलने वाली नौकरियों में पिचहत्तर प्रतिशत आरक्षण मिलेगा, जो सरकार ऐसा जुमला फेंक करके सत्ता में आई, जिन लोगों के सहारे आई, उन्होंने पहले तो पिचहत्तर प्रतिशत का कानून इतना हल्का बनाया कि वो कोर्ट के अंदर धराशायी हो गया, वो जुडिशियल स्क्रूटनी को झेल नहीं सका। लेकिन क्या वाकई सरकार की पिचहत्तर प्रतिशत हरियाणा के युवाओं को रोजगार देने की मंशा कभी रही है? इस मंशा पर भी सवालिया निशान खड़ा होता है। मैं आपके सामने अपनी आज की ओरिजिनल बात रखने से पहले कुछ आंकड़े प्रस्तुत कर रहा हूं जो इस सरकार की अब तक की भर्तियों के आंकड़े हैं। कृषि विभाग में आप सब जानते हैं 600 एडीओ की पोस्ट निकली थी, उसमें सिर्फ 50 उम्मीदवारों का चयन हुआ, साढ़े पाँच सौ पोस्ट इसी तरह खाली रह गई, सिर्फ 50 उम्मीदवारों का चयन हुआ। उसमें 23 पद जो थे वो जनरल कैटेगरी के थे, उसमें से 16% हरियाणा के बाहर के बच्चे सेलेक्ट हुए, हरियाणा के बाहर के लोग सेलेक्ट हुए, यानी 70% सिलेक्शन हरियाणा के बाहर के युवाओं का था। इसके बाद 2021 में एसडीओ इलेक्ट्रिकल की भर्ती हुई, 99 लोगों का सिलेक्शन हुआ, इनमें से 77 बाहर के थे, सिर्फ 22 हरियाणा के थे, यानी 78% बाहर के लोगों का सिलेक्शन हरियाणा की नौकरियों में हुआ। और ये सरकारी नौकरियों की बात मैं कर रहा हूं। लेक्चरर ग्रुप बी की टेक्निकल एजुकेशन के लिए जो भर्ती हुई उसमें एक सौ सत्तावन में से 103 जो लोग थे वो हरियाणा के बाहर के सेलेक्ट हुए, यानी 66% हरियाणा के बाहर के लोगों का इस जॉब के लिए भी सिलेक्शन हुआ। इसके बाद आप देखें उ-, 2019 में इसी सरकार में असिस्टेंट प्रोफेसर पॉलिटिकल साइंस की भर्ती हुई थी, जिसमें 18 में से 11 लोग जो थे वो हरियाणा के बाहर के थे, यानी 61% बाहर के सिलेक्शन इस भर्ती में भी हुए।
एचसीएस की भर्ती में 34 लोग बाहर के सिलेक्शन हुआ, उनका सिलेक्शन हुआ। हरियाणा अकेला ऐसा प्रांत है जहां पे जो स्टाफ नर्स और वेटनरी की पोस्ट निकलती है उसके लिए हरियाणा नर्सिंग रजिस्ट्रेशन काउंसिल या हरियाणा वेटनरी रजिस्ट्रेशन काउंसिल का पंजीकरण अनिवार्य नहीं है। इसकी वजह से हरियाणा के अंदर भी हमारे बच्चों को इन जॉब्स में नौकरी नहीं मिल पाती। हरियाणा के डोमिसाइल की ज़रूरत को ख़त्म कर दिया है हरियाणा सरकार ने। ये बेहद खतरनाक है हरियाणा के युवाओं के लिए। इससे जो अभी तक मैं आंकड़े आपके सामने प्रस्तुत कर पाया कि इतने युवा बाहर के थे, इतने अभ्यर्थी बाहर के थे, वो आंकड़े बताना भी मुश्किल हो जाएगा क्योंकि डोमिसाइल की अब कोई आवश्यकता नहीं है। एक साइन करके कोई भी ये कह सकता है मैं अब हरियाणा में रह रहा हूँ और मुझे भी इस जॉब के लिए अप्लाई करने का अधिकार हो जाता है। हरियाणा के युवा कहाँ जाएं खट्टर साहब, किससे नौकरी मांगें, क्योंकि आप लोगों ने कोई ऐसा रास्ता नहीं छोड़ा जिससे हरियाणा के युवाओं को रोजगार मिल सके और बाहर के लोगों को ही लगातार हरियाणा की नौकरियों में तरजीह दी जा रही है कि अगर आप बाहर के ही लोगों को इतनी नौकरी देना चाहते हैं, खट्टर दुष्यंत सरकार अगर बाहर के ही लोगों को इतनी नौकरी देना चाहती है तो अपने लिए सीट भी चिन्हित कर लीजिए हरियाणा से बाहर कहीं। खट्टर साहब को कहीं और से ही चुनाव लड़ना चाहिए क्योंकि बाहर के लोगों को नौकरी दे रहे हैं, और दुष्यंत जी को भी हरियाणा के बाहर ही कहीं कोई सीट ढूंढ लेनी चाहिए जहां चुनाव लड़ सकें, क्योंकि हरियाणा में आप जहां से भी इस बार खड़े होंगे, हरियाणा के युवाओं ने ठान रखी है कि आप लोगों की जमानत जब्त कराएंगे, क्योंकि प्रताड़ित हैं हरियाणा के युवा। ये सीधा सवाल है कि हरियाणा के 25 लाख युवा कहाँ जाएं, किससे रोजगार मांगे। पिछला पूरा एक साल निकल गया, शायद ही कोई भर्ती अपने मुकाम तक पहुंच पाई। 40 से ज्यादा पेपर इस सरकार में लीक हुए हैं, बार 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 पेपर लीक होते हैं। उसके बाद कई पोस्टिंग्स ऐसी हैं जिनके लेटर देने के बाद भी ज्वाइनिंग नहीं कराई गई, एडवर्टीजमेंट कैंसिल कर दी जाती है कभी। लगातार हरियाणा का युवा बार बार टेस्ट दे करके बार बार ये कोशिश करता है कि मुझे नौकरी मिले, लेकिन इस सरकार के अंदर हरियाणा का युवा परेशान है, उसको नौकरी नहीं मिल रही। हमारा सीधा सवाल खट्टर सरकार से ये है कि क्यों आपने सुपारी ले रखी है हरियाणा के युवाओं की, क्यों हरियाणा के युवाओं को बेरोजगार रखना चाहते हैं, क्यों 25 लाख युवाओं को सड़क पर भटकने के लिए मजबूर कर रहे हैं, क्यों उनको नशे की गर्त में धकेल रही है हरियाणा सरकार, क्यों उनकी जिंदगी को तबाह करना चाहती है। ये हरियाणा के युवा सरकार से सवाल पूछना चाहते हैं।